Hey guys, welcome back to the channel, this is Pias Trapati and you are watching our YouTube channel TechPias आज का इस वीडियो उन लोगों के लिए बहुत इम्पोर्टेंट वीडियो होने वाला है जिन्हों ने अभी अभी अपना credit score चेक किया है और उनके जो credit score है उसमें show हो रहा है no credit history अब आप लोग घब रहा हो कि आदे no credit history क्या होता है आप लोग को पता ही निये कि no credit history से क्या हो सकता है क्यों आपके civil score में no credit history show कर रहा है क्यों आपका civil score points में show नहीं कर रहा है क्या आपको कभी loan मिलेगा कि नहीं मिलेगा, क्या आपका कभी credit score generate होगा कि नहीं, जैसे बाकियों का generated रहता है, आपका क्यों generated नहीं है, क्या पूरा problem है, आपके civil score के साथ में, सब कुछ आपको इस video के अंदर जानने को मिलने वाला है, और solution भी साथ में मैं देने वाला हूँ, कि no credit history से credit history तर आप लोग कैसे जा सकते हो, तो बस आपको क्या करना है, इस video को शुरू तर देखना है, एन तक देखना है, एक भी single second को आपको बिल्कुल भी skip नहीं करना है, क्योंकि video बहुत important, बहुत interesting होने वाला है, सब कुछ बताऊंगा, डीटेल में समझाऊंगा, लेक वासे website में जब आप credit score चेक करना जाते हो, और वो जब show कर रहता है, no credit history तर आप लोग घबरा जाते हो, यह no credit history क्या है, n-c-h, अब यह term क्या है, इसका मतलब क्या होता है, और यह हमारे में ही क्यों show कर रहा है, तो बहुत ही easily मैं आपको समझाने वाला हूँ, no credit history कोई एक problem नहीं है, कोई आपने fraud नहीं किया, कोई आपके credit score के साथ problem नहीं है, कोई दिक्कत बिल्कुल भी नहीं, no credit history का मतलब होता है, आपकी credit history अबि ज़नरेट हुई यह जानिकि अभी आपने कोई loan के लिए apply ही नहीं किया, यह 고양. credit history, credit score तभी generate होता है, जब आपको इसा loan के लिए apply करते हो किसी buy now pay letter app पर sign up करते हो कोई भी चोटी चोटी 100 रुबीस की भी credit अगर आप लोग लेते हो यानि कि एक loan के format में credit आप लोग लेते हो अगर 100 रुपए की भी आपको मिल रहे है तो credit score generate करेगा लेकिन अगर आपने आज तक कोई credit limit के लिए apply नहीं किया है भले अगर 10 history तक जाने कि लिए आपका भी credit score generator को करना पड़ेगा किसी ना किसी loan के लिए apply किसी ना किसी credit card के लिए apply आप जब आप बहुत से credit cards scale apply करने जाते हो, बहुत से loan scale apply करने जाते हो, तो आपको loan नहीं मिलता है, सिर्फ इसी no credit history की चलते, क्योंकि आपने कभी loan लिया नहीं है, आपने कभी credit limit के लिए apply किया नहीं है, तो जो credit card companies हैं, जो banks हैं, वो आप पर trust नहीं कर पाते हैं, हम अगर आपको first loan देंगे, यानिकि अभी आपने कोई लिया नहीं है, तो अभी आप जो लोग पहला ही loan होने वाला है, तो उसको आप repay करोगी करोगी credit card, अगर आपको कोई पहला credit card loan को उसके bill को repay करोगे के नहीं करोगे, इसलिए ये बहुत पर problem हो जाता है, no credit history, लोगों को loan ना मिलने के, तो ये आपने कभी credit card लिया नहीं, इसमें आपकी गलती नहीं है, तो आपने लिया ही नहीं है, इसलिए आपको credit score generated नहीं दिख रहे है, इसलिए आपको no credit history दिख र प्रॉब्लम नहीं है, आपको 100% loan भी मिलने वाला, वो कैसे मिलेगा, उस पर मैं आता हूँ, जो देखो credit history generate करने के लिए, no credit history से credit history तक का सफरताय करने के लिए, आप लोगों को एक credit card की जड़ोत पढ़ने वाले है, credit card भी हो सकता है, या buy now pay later app पर sign up भी हो सकता है, जो सबस बेस्ट है, वो Amazon pay later है, flip card pay later है, दोनों पर ही जाकर कि आप sign up कर सकते हो, जो भी अगर आप हो 100 रुपीज की भी credit limit मिल जाती है, वो उस credit limit से आपको कोई फर्क नहीं पढ़ना चाहिए, 100 रुपे की मिल रही है, एक लाक रुपे की मिल रही है, आपका वो credit score generate करके देने वाल पर sign up करके, Amazon pay later पर sign up करके, कुछ और BNPL apps पर sign up करके, मैंने अपना credit score generate के और आप भी ऐसे ही कर सकते हो, अगर आप लोग first time दाकर credit card के apply करोगे, definitely आपका reject होने जाने वाला application क्योंकि अभी आपके no credit history शोग कर रहे है, निकि आभी आपने कोई loan लिया नहीं, और credit card है एक unsec लेकिन भी buy now pay later apps आपको easily एक credit limit छोटी सी credit limit दे देते हैं, जिसकारण से आप अपना credit score generate कर सकते हो, इसकारण से आपका credit card के लिया अप्लाइ करते हो, तो rejection के chances कम हो जाते हैं, क्योंकि आपका credit score already generated है, बाकि और भी rejection के chances होते हैं, और आप लोग credit score के साथ में कैसे credit card apply कर सकते अपना credit score के साथ में, आपको इस वीडियो में देखने को मिल जाएगा, तो बस यही है no credit history, कोई problem नहीं है, कोई आपको दिक्तत नहीं है, credit score भी आपका generate हो जाएगा, कैसे होगा, वो मैंने आप लोग को बता दिया, I hope आप लोग को no credit history समझ आ गए होगी, कैसे credit history आपको generate क करना है, सब कुछ आपको समझ आ गया होगा, वीडियो पसंद आया, तो लाइक करना है, YouTube मुझे पहली बार देखते हो, make sure कि आप चैनल को सब्स्राइब जरूर कर लो, और अगर अभी तो आप लोग नों मुझे इंस्ट्राइम पर फॉलो नहीं किया, तो फटा फर से सब्सक्राइब बहुत जल्दी मिलते हैं, नई वीडियो के साथ